नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि कहा गया है आधा अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। आचार्य chanakya ने बहुत सारी नीतियों को एक पुस्तक में पिरोकर लिखा है, जिसका नाम है chanakya neeti. chanakya neeti में उन सभी नीतियों का जिक्र है जो कि मनुष्य के जीवन से संबंधित हैं। उसमें बहुत सी नीतियां ऐसी भी हैं जो राजनैतिक, व्यवहारिक और सामाजिक रूप से बहुत काम आती हैं। मनुष्य के जीवन में भी यह बहुत ही काम आती हैं। इन सभी नीतियों में से एक प्रमुख नीति जो है उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ और यह भी बताऊंगा कि इसका प्रमुख आधार क्या है। यदि मनुष्य को जीवन में कुछ ज्ञान अर्जित करना है और अपने आप को ज्ञानी बनाना है या इस समाज के बारे में जानना है तो उसका प्रमुख आधार क्या होता है, यह इस नीति में उन्होंने बताया है। उन्होंने कहा है कि मनुष्य को यदि सुखी, धनी और समृद्धशाली बनना है तो उसको प्रमुख रूप से यह चीज अवश्य आनी चाहिए, वह है ज्ञान। अगर ज्ञान का आधार क्या होता है यह आपको पता होना चाहिए। यदि आपके पास ज्ञान है तो आप जीवन में कुछ भी कर सकते हैं, यानी हर तरह के ज्ञान को जानना एक जरूरी काम होता है। यदि व्यक्ति या मनुष्य को ज्ञान नहीं है कि उसका अच्छा या बुरा क्या है तो फिर वह जीवन में कुछ नहीं कर पाएगा। इन्हीं सब बातों को ध्यान रखते हुए आचार्य chanakya ने यह नीति बनाई है। यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पे आए हैं और ये वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके अवश्य जाइएगा। यदि यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा, साथ ही शेयर भी कर दीजिएगा और कुछ न कुछ कमेंट करके जरूर जाइएगा, यानी कुछ न कुछ अवश्य करिएगा। लाइक तो यह वीडियो बनता है क्योंकि यह ज्ञान पर आधारित है। जो ज्ञानी होंगे वह समझ रहे होंगे कि किस तरह से ज्ञान अर्जित किया जा सकता है। तो प्रमुख रूप से ज्ञान का क्या आधार होता है, चलिए यह जानने के लिए आगे चलते हैं chanakya neeti की इस नीति को विवेचित रूप से समझने के लिए। आचार्य chanakya कहते हैं कि मनुष्य को यदि ज्ञान का भंडार इकट्ठा करना है और अपने आप को ज्ञानी बनाना है तो उस व्यक्ति को सबसे पहले श्रवण करने की आदत डालनी चाहिए। यदि व्यक्ति के अंदर सुनने की क्षमता है तो फिर यह समझ लीजिए वह व्यक्ति के अंदर ज्ञान प्राप्त करने की भी क्षमता है। यदि आप ज्ञानी बनना चाहते हैं तो आपको जरूर हर बात को ध्यान से सुनना ही चाहिए, यानी आपको सबसे पहले श्रोता बनना ही पड़ेगा। यदि आप किसी अच्छे व्यक्ति की बात अच्छे से सुनेंगे तो फिर आपके अंदर ज्ञान का अर्जन होगा और आप ज्ञान अर्जित करते चले जाएंगे। वो आगे कहते हैं कि वेद आदि शास्त्रों का श्रवण करके ही साधक अपने कर्तव्य का निश्चय करता है। यहाँ पर श्रवण का मतलब सुनना है। विद्वानों के प्रवचन सुन सुनकर ही मनुष्य अपने मूर्खतापूर्ण व्यवहार का त्याग कर सकता है। यदि व्यक्ति अपने आप को ही विद्वान समझने लगेगा तो वह मनुष्य अपने जीवन में ज्ञान अर्जित करने से वंचित रह जाएगा। इसलिए विद्वानों के प्रवचन को अवश्य सुनना चाहिए। अपने गुरुजनों से भी साधक शिष्य जो होते हैं वह बहुत कुछ सीख सकते हैं। इसीलिए गुरु लोग जब कोई बात सुनाएं या बताएं तो उसको बड़े ध्यान से सुनना चाहिए। बहुत से साधक इस संसार के जाल जंजाल से मुक्त होने का उपाय भी तभी जान पाता है जब गुरु उसका मार्गदर्शन करता है। यदि कोई व्यक्ति मोक्ष भी प्राप्त करना चाहता है तो उसको अपने ज्ञान का बढ़ाना ही पड़ेगा। जब उसका ज्ञान का भंडार बढ़ेगा तभी ही वह व्यक्ति जीवन में मोक्ष प्राप्ति के साधन को भी जुटा सकता है और समझ सकता है। जब कोई अच्छा गुरु मिल जाता है तभी ही मनुष्य मोक्ष को प्राप्त करता है, परंतु उस व्यक्ति को उस मोक्ष को प्राप्त करने का ज्ञान भी होना आवश्यक है। आगे वह कहते हैं कि शास्त्रों के श्रवण का यानी सुनने का मनुष्य जीवन में सुबुद्धि लाने के लिए विशिष्ट महत्व एवं उपयोग है। अतः हर व्यक्ति को सबसे पहले सुनने की आदत डालनी पड़ती है, यानी उसे श्रोता बनना पड़ता है, तभी उसका ज्ञान का भंडार बढ़ता है और यही ज्ञान का आधार भी है। प्रमुख रूप से वो आगे कहते हैं कि अंततः मनुष्य को शास्त्रों के श्रवण के लिए उत्सुकता भी होना जरूरी है। यदि वह व्यक्ति उत्सुक नहीं है कि मुझे अपना ज्ञान का भंडार बढ़ाना है तो फिर जीवन में कोई भी व्यक्ति उसका कल्याण नहीं करता है। यदि मनुष्य अपने जीवन को सुखी पूर्वक जीना चाहता है तो उस व्यक्ति को सर्वप्रथम श्रोता बनना ही पड़ेगा। यदि कोई गुरु, विद्वान या आपके कोई गुरुजन किसी बात को बताते हैं तो उस बात को बड़े ध्यान से सुनना है, फिर उस बात को सुनकर अपने जीवन में क्रियान्वित करना है। इस तरह यदि आप करेंगे तो आपका ज्ञान का भंडार बढ़ेगा। यदि आप ज्ञानी होंगे तभी ही आपने आने वाली समस्याओं से, अपने आने वाली कठिनाइयों से जूझ कर आगे बढ़ेंगे और अपने रास्ते को सुगम बनाएंगे, जीवन को सरल बनाएंगे। जीवन में धन आएगा, सुख आएगा, समृद्धि आएगी जब आपके अंदर अच्छा बुरा समझने का ज्ञान होगा। यानी ज्ञानी बनने के लिए आपको प्रमुख रूप से श्रोता बनना ही पड़ेगा। आचार्य chanakya की यह बात यदि आपको अच्छी लगी हो तो जिनका भला चाहते हैं उनको भी यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। यदि आप पहली बार मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके अवश्य जाइएगा, साथ ही लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। आपने वीडियो अंत तक देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।